Hello everyone, cook with Pratibha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी वाला मज़ेदार स्नैक्स। जब स्नैक्स खा के ये बच जाए तो इसकी बनाएँगे हम सब्जी, जो कि बनेगी बड़े ही टेस्टी। और सब्जी बनाने का झंझट, जो बहुत ज़्यादा टेंशन रहता है क्या बनाऊँ क्या बनाऊँ, वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो इसके लिए क्या किया है मैंने, ये एक ग्राइंडिंग जार लिया है, इसमें लिया है दो उबले हुए आलू। अब उसके बाद लिया है एक प्याज मोटा मोटा कट करके लिया है, और ये कुछ लहसुन की कलियाँ और दो हरी मिर्च लिया है, तोड़ के डाल दिए इसमें। अब इसको अच्छे से हम पीस लेते हैं। देखिए बहुत ही फाइन पेस्ट में मैंने इसको पीस लिया है। अब इसको ट्रांसफ़र कर देते एक बॉल में। अब देखिए ये ट्रांसफ़र कर रही हूँ मैं। अब इसमें डालते हैं हम ये कुछ मसाले, लेकिन उससे पहले डालेंगे हम ये वन फोर्थ कप जितना चावल का आटा। उसके बाद डालेंगे वन फोर्थ कप जितना ये बेसन। अब इसमें डालते हैं कुछ मसाले, हल्दी पाउडर और ये डालते हैं नमक और ये थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। इसको अच्छे से मिला लेते हैं और इसमें डालते हैं अब ये खाने वाला मीठा सोडा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको लगता है तो डालिए, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। अब भी इसमें अगर आपको लगता है थोड़ा सा पतला हो गया तो इसमें बेसन भी ऐड कर सकते हैं। ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी अभी बनके तैयार है। अब लेते हैं एक पाउच और इसको एक साइड से कट कर लेते हैं, एक कोना कट कर लेते हैं और इसमें भर लेते हैं हमने जो बनाया हुआ आटा है उसको भर लेते हैं। अब इसको क्या करते हैं, एक साइड से पहले ही कट किया हुआ है। अब इसको गरम-गरम तेल में फ्राई करने के लिए डाल देते हैं ये छोटे-छोटे साइज़ में। छोटा-छोटा साइज़ बना रहे हैं हम इसमें, तो इससे क्या होगा, ये बहुत ज़्यादा इसमें बन जाएंगे। अब इसको अच्छे से हमें पकने देना है एक साइड से और उसके बाद ही हमको इसको उल्टा-पुल्टा करना है, पलट देना है। देखिए ये एक साइड से अच्छे से पक गए हैं तो दूसरी साइड से मैं ये इसको इधर उधर पलट रही हूँ। तो इससे क्या होगा, ये ये सभी साइड से बहुत अच्छे से पक जाएगा। देखिए बहुत बढ़िया से इसका रेडिश कलर आ गया है। अब हम इसको निकाल लेते हैं। अब लेते हैं एक टिश्यू पेपर और उसके छलनी के ऊपर टिश्यू पेपर रख देते हैं और उसके ऊपर ये डाल देते हैं ताकि इसमें अगर कुछ ऑयल बचा हो तो वो ऑयल निकल जाएगा। ये देखिए अब क्या करते हैं, इसी ऑयल में जो बचे हुआ जो आटा है उसका भी बना लेते हैं। देखिए बहुत बढ़िया से स्नैक्स बनके हमारा तैयार हो गया है। चाहे तो आप ऐसे भी खा सकते हो, बहुत अच्छा टेस्टी लगता है। चाहे तो इसको चटनी के साथ भी खा सकते हैं, सॉस के साथ भी खा सकते हैं। देखिए परफेक्ट वाला हमारा ये स्नैक्स रेडी है। ये देखिए तोड़ के भी दिखा देती हूँ, अंदर से बहुत अच्छे से पक गया है। अब इसको चटनी के साथ मस्त सर्व कर लेते हैं। अब ये जो बच जाए खा के, तब हम क्या करते हैं, इसकी बना लेते हैं सब्जी। इसके लिए क्या करते हैं, एक लेते हैं ग्राइंडिंग जार, इसमें डाल देते हैं भुना हुआ प्याज और इसमें कुछ ये मूंगफली धनिया और ये जीरा डाल दिया और ये एक हरी मिर्च डाल दी। इसमें डालते हैं थोड़ा सा पानी। अब इसको फाइन पेस्ट बना लेते हैं। ये देखिए बढ़िया से पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब चढ़ाते गैस पे एक कढ़ाई। अब उसमें डालते हैं कुछ मसाले। अब इसमें क्या करते हैं, पहले तो डालते हैं दालचीनी, ये तेज़पत्ता, ये मिरे और ये डालते हैं हम लौंग, काली मिर्च भी डाली है। अब इसमें डालते हैं थोड़ा सा ये प्याज और इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। अब इसमें डालते हैं लाल मिर्ची। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं और हल्दी पाउडर ऐड करते हैं। अब इसमें ऐड करते हैं हमने जो फाइन पेस्ट किया हुआ जो मसाला है वो इसमें ऐड करते हैं, ताकि इससे जो ग्रेवी है बहुत बढ़िया से बनेगी। अच्छे से इसके पकने के बाद इसको क्या करते हैं, थोड़ा सा ये ढक के रख देते ताकि इसका जो ऑयल है सेपरेट हो जाए और ये ग्रेवी बढ़िया से पक जाए। देखिए बहुत बढ़िया सी ग्रेवी पक गई है। अब इसमें क्या करते हैं, हमने जो ये जिस बाउल में हमने आटा बनाया था स्नैक्स बनाने के लिए, उसी में मैंने पानी डाल दिया, दो चम्मच जितना बचा था उसी उसी से ये गाढ़ी ग्रेवी बन जाएगी। अगर आपके पास ये बची नहीं है तो आप थोड़ा सा बेसन भी ले सकते हैं, नहीं तो आपको पतला पसंद है, बहुत गाढ़ा पसंद नहीं है तो इसको बिना बेसन के भी ऐसे ही आप पानी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिला लेते हैं। अब देखिए बहुत बढ़िया सी गाढ़ी सी ग्रेवी बन गई है, लेकिन अब पकने के बाद अच्छी सी बनेगी। अब लास्ट में डालते हैं इसमें नमक। अब इसको थोड़ा सा क्या करते हैं, ढक के रख देते हैं ताकि ये बढ़िया से पक जाए और इसकी जो खुशबू है और टेस्ट है बढ़िया से आ जाए। देखिए बहुत बढ़िया से पक गया है ये हमारा ग्रेवी, ये देखिए बहुत बढ़िया हो गई है। अभी ये बचा हुआ जो स्नैक्स है वो उसमें हम ऐड कर देते हैं। देखिए कितनी बढ़िया आइडिया है ना, एक तो स्नैक्स भी खाओ और उसी से सब्जी भी खाओ, ताकि घर की जो सब्जी बनाने वाली टेंशन है वो कम हो जाएगी। अब इसमें ऐड कर देते हैं ये हरा धनिया, बहुत ही बढ़िया है, लास्ट में ही ऐड करना है हमको ताकि इसकी जो खुशबू है बहुत बढ़िया से आ जाए। अच्छे से मिला लेते हैं। देखिए बढ़िया वाली हमारी ये जो सब्जी है बनके तैयार है।
आप इस टेस्टी सी स्नैक्स वाली सब्जी को चावल के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी के साथ बहुत मज़े लेके बढ़िया से खा सकते हैं। तो चलिए आप भी बनाइए, खाइए और मस्त रहिए। और अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हो तो मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइए। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।